आज हम आपको मूमफली से होने वारे लाव के वारे में बताएंगे लेकिन आपसे मेरा निवेदन है अगर अभी तक आपने मेरा यूटूब चैनल सस्क्राइब नहीं किया तो सस्क्राइब करें और साइड में घंटी के बटन को दबाएं ताकि मैं जब भी कोई नई वीडि तो शुरू करते हैं मूमफली सर्दियों का सबसे लोग परी यर्ट टाइम पास है इसे सस्ता बादाम भी कह जाता है इस बात से ही अन्मा लगाया जा सकता है कि इसमें लगवग वो सारे तत्त्त फाइ जाते हैं जो बादाम में होते हैं लेकिन भीषद तस्ती कीमत पर मू मूमफली खाने के फायदे सर्दी जुकाम में उप्योगी मूमफली खाने से तोचा भी बहतर बनती है मैगनीब सियम से भरपूर मूमफली हमारे तंत्री का तंत्र मास पेशियों और रक्त भाहिकाओं को सांत करके तोचा के लिए बहतर रक्त प्रभा प्रदान करती है जिससे आपको एक युवा और स्वस्थ तोचा मिलती है मूमफली में पाया जाने वाला बीटा कैलोरीन एक एंटी ऑक्सिडेंट है जो तोचा के स्वास्ते के लिए बहुत महत्पूर है मूमफली का प्रियोग आप बजन कम करने में भी कर सकते हैं मूमफली बजन कम करने के लिए बहुत ही उपयोगी है मूमफली में प्रोटीन और फाइवर होता है यह दोनों पोशक तत्व भूग को कम करने में प्रभावित हैं इसलिए भोजन के बीच में कुछ मूमफली खाने से आपकी भूग कम हो सकती है जिससे बजन कम करने में मदद मिल सकती है रोजाना मूमफली का सेवन करने से बजन कम हो जाएगा मूमफली खाने के फायदे, बढ़ाए प्रजनन सक्ती, मूमफली महिलाओं में प्रजनन सक्ती को बहतर बनाती है मूमफली में folic acid होता है folic acid गरबावस्ता के दोरान बून में 70 प्रसीत तक गंबीर नूरल ट्यू दोस्ट के जोकिंगों कम कर देती है मूमफली खाने से आप अपने पेट को भी सही रख सकते हैं मूमफली में मौझू तक पेट से जोड़ी के समस्चाओं में रहाद देने का काम करते हैं इसके नियमित सेवन से कबच की समस्चा दूर हो जाती है मूमफली खाने से सरीर को ताकत मिलती है इसके अलावा है पाचन किरिया को भी बहतर रखने में मददगार है मूमफली को सर्दियों में खाने से दिल से जुड़िस बीमारियों का कत्रा कम रहता है मूमफली के नियमित सेवन से सरीर में घून की कमी नहीं होने पाती है